नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड, आज हम पढ़ते हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को, that is about nutrition, diet and nutrient, पोषण, आहार एवं पोषक तत्व को, कि हमारे बॉडी को ऐसे कौन-कौन से Nutrition वैल्यूज की जरूरत पड़ती है जो बॉडी के ग्रोथ और डेवलपमेंट को क्या करती है, रेगुलेट करती है। तो इन सब चीजों को यहाँ पर हम समझेंगे इस टॉपिक में कि वो बैलेंस Diet क्या होता है, हमारे बॉडी को Nutrition की जरूरत क्यों पड़ती है। एक्चुअल में हमारे बॉडी में बहुत सारे मेटाबॉलिक एक्टिविटी होते हैं, उपापचय क्रियाएं होती हैं, बहुत सारे ग्रोथ और डेवलपमेंट रिलेटेड रिएक्शन होता है। इवन सेल के अंदर भी, कोशिकाओं के अंदर भी बहुत सारे रिएक्शन होते हैं। बॉडी के लाइक जैसे हम छोटे से बड़े होते चलते हैं, यानी कि बॉडी का साइज जैसे ही इंक्रीज होता चलता है, बॉडी की Nutrition वैल्यू के रिक्वायरमेंट भी बढ़ती चलती है, जो अल्टीमेटली सीधा-सीधा उससे कनेक्टेड है कि वो उनके ग्रोथ और डेवलपमेंट को ही रेगुलेट करता है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिशनल मटेरियल होते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि वो कौन से बेसिक प्राइमरी न्यूट्रिएंट होते हैं, कौन से ऐसे प्राथमिक पोषक तत्व होते हैं, कौन से ऐसे एसेसरी न्यूट्रिएंट होते हैं। इन सब चीजों को इस टॉपिक में हम पढ़ने का, समझने का प्रयास करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पर बात करते हैं नेशनल न्यूट्रिशनल वीक, जो एवरी ईयर का 1 से 7 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। इसमें अगर हम बात करें उनके जो गवर्नमेंट वेबसाइट के हिसाब से अगर इसे देखें तो यहाँ पर देखिए राइस या चपाती, राइट राइस या रोटी वगैरह एवरीडे हमारे मील में होता है। इन जनरली इंडियन फूड के कॉन्टेक्स्ट में दिया हुआ है, है ना। पल्सेस एंड दाल भी हमारे जो है Nutrition का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। डेयरी प्रोडक्ट का भी हम लगातार इसे हम खाते हैं। इवन हम फ्रूट्स वेजिटेबल्स को भी हमारे एवरीडे का ये लाइफ का जो है पार्ट होता है। नाउ इसमें किसका ज्यादा Nutrition वैल्यू होता है, किससे एनर्जी प्राप्त करनी होती है, क्या इसके सोर्सेस होते हैं, ईच एंड एवरीथिंग को इस टॉपिक में हम समझने का प्रयास करेंगे, जिसमें कि हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे यहाँ पर ह्यूमन बॉडी में जो न्यूट्रिशनल वैल्यूज होते हैं। देखो ऊपर में दिया हुआ है 3, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट। इन तीनों को क्या कहा जाता है, प्राथमिक पोषक तत्व कहा जाता है, प्राइमरी न्यूट्रिएंट कहा जाता है। इन तीनों को कहा जाता है प्राइमरी न्यूट्रिएंट, प्राइमरी न्यूट्रिएंट कहा जाता है, यानी कि इसे कहा जाएगा प्राथमिक पोषक तत्व। रेस्ट जितने भी बचे हुए हैं, प्राथमिक पोषक तत्व के अलावा जितने भी बचे हुए हैं, इन सबको क्या कहा जाता है, सहायक पोषक तत्व कहा जाता है, एसेसरी न्यूट्रिएंट कहा जाता है, सहायक पोषक तत्व कहा जाता है। अच्छा, अब यहां पर समझिए अगला पॉइंट क्या है कि आप लोगों को यहां पर एक बात नोट करनी होगी, ये कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट, इसको प्राइमरी न्यूट्रिएंट क्यों कहते हैं?
क्योंकि यही, यही वो तीन न्यूट्रिएंट है जिसकी बॉडी की वो सबसे ज्यादा जरूरत पड़ती है। जैसे एवरीडे अगर हम बात करें, हमको जो एनर्जी जो प्राप्त करनी है वो 70 टू 75% एनर्जी किससे प्राप्त करनी है? कार्बोहाइड्रेट से लेनी है। एवरीडे आपको फैट से कितनी एनर्जी लेनी है? फैट से एनर्जी लेनी है करीब करीब 25 से 30% एवरीडे आपको एनर्जी प्राप्त करनी है। ये 100 का कोरम पूरा हो गया। अब एन आपको प्रोटीन से एनर्जी ब्रेक डाउन नहीं करनी, प्रोटीन से आपको एनर्जी प्राप्त नहीं करनी, उसका काम कुछ और है। उसे बॉडी का बिल्डर कहा जाता है, शरीर का निर्माता कहा जाता है। ये बात सबको ध्यान रखनी है, ठीक है। शरीर बॉडी बिल्डर है। देखो ये बात याद रखनी है कि कभी कभार जब हमारे पास बॉडी में कार्बोहाइड्रेट और फैट जो है उसका जो है वो खत्म हो जाता है, बॉडी में उसका जो एनर्जी प्राप्त करनी होती है उस पर्टिकुलर दिन में वो खत्म हो गया जाता है, तो उसके बाद प्रोटीन का ब्रेकडाउन होना स्टार्ट होता है। आपको यहाँ पर ये बात समझनी होगी कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से कितनी होती है, चार four point two kilo calorie energy जो है मिलती है। एवरीडे हमको कितना चाहिए? Around 3000 kilo calorie everyday require होती है ह्यूमन बॉडी को, जिसमें कि एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से 4.2 कैलोरी आपको प्राप्त होती है। यदि मैं बात करूं इसमें यहां पर फैट को, तो एक ग्राम फैट से कितनी एनर्जी निकलती है भाई? 9.3 किलो कैलोरी एनर्जी निकलती है। तो nutrition, अ, एनर्जी की वैल्यू जो है फैट में ज्यादा है। एक ग्राम फैट से आपको 9.3 किलो कैलोरी चाहिए, एक ग्राम आपके, अ, कार्बोहाइड्रेट से 4.2 किलो कैलोरी चाहिए, मिलती है मतलब, ठीक है, इतनी मिलती है, ये बात याद रखना। लेकिन प्रोटीन से हमको एनर्जी क्यों प्राप्त नहीं कर, करनी है? क्योंकि ये बॉडी बिल्डर है, शरीर का निर्माता है, मसल्स फॉर्म करता है, सेल के, आ, का ग्रोथ डेवलपमेंट में मदद करता है। इवन जितने भी आपके बॉडी के जितने भी सेगमेंट है जो ग्रोथ और डेवलपमेंट के फेज में है, उनको आगे बढ़ाने का काम करता है। ये बात आप लोगों को ध्यान रखनी है, है ना। अच्छा, क्या कितनी रिक्वायरमेंट होती है एवरीडे, उसकी रिक्वायरमेंट को हम आगे इंडिविजुअली वन बाय वन करेंगे तो उसे समझेंगे। वैसे आपको मोटा मोटा बता दूं, आपका वजन मान लो 70 केजी है, तो आप लोग को एवरीडे 70 ग्राम जो है प्रोटीन चाहिए। अगर आपका 80 केजी आपका वेट है तो एवरीडे 80 ग्राम चाहिए, जितना वेट उतना ग्राम आपको चाहिए एवरीडे प्रोटीन की नीड, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, आगे वन बाय वन सभी चीजों को समझेंगे। विटामिन्स, मिनरल्स, फाइबर या रे-, यहां पर ये याद रखना, इससे आपको एनर्जी नहीं मिलती, ये, ये आपके nutrition वैल्यूज हैं। ये क्या है, आपके बॉडी में बहुत सारे दूसरे काम के लिए जरूरी होते हैं। जैसे विटामिन्स बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होती है कोई विशेष स्पेसिफिक काम के लिए, लेकिन अगर वो विटामिन की कमी होगा तो वो रिलेटेड डिसीज हो जाता है। यहां पर ये कम मात्रा में जरूरी होती है लेकिन बहुत जरूरी होती है। ये जो है ज्यादा मात्रा में जरूरी होती है और आवश्यक है, इसलिए इसे प्राइमरी न्यूट्रिएंट या प्राथमिक पोषक तत्व कहा जाता है। Is it clear? ये बातें सबको स्पष्ट हुई। अब वन बाय वन सबको यहाँ पे समझने का आ, कोशिश करते हैं। जब कार्बोहाइड्रेट को देखते हैं तो कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार का होता है। कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार का होता है, जिसमें कि हम कहते हैं पहला है मोनोसैकेराइड, मोनोसैकेराइड, दूसरा होता है डाइसैकेराइड, डाइसैकेराइड, और तीसरा होता है पॉलीसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड, और ये सबसे कॉम्प्लेक्स होता है। देखो ह्यूमन बॉडी किसे एब्जॉर्ब कर सकता है? ह्यूमन बॉडी हमेशा मोनोसैकेराइड को ही एब्जॉर्ब कर सकता है, ठीक है, हमेशा मोनोसैकेराइड को एब्जॉर्ब कर सकता है। जैसे कि आपको एग्जांपल बता देता हूं, जैसे कि हम रोटी खाते हैं, आज क्या करना, जब रोटी खाओगे ना तो बिना कोई डिप किए हुए नॉर्मली उसे चबाना एक मिनट के लिए, आधा या एक मिनट के लिए, वो रोटी मीठी लगने लगेगी, भले उसमें नमक से गूंथा हुआ फिर भी वो मीठी लगने लगेगी। एक्चुअल में क्या होता है, उसमें होता है स्टार्च, और स्टार्च जो होता है उसका जब डाइजेशन होता है, उसका जब पाचन होता है, तो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल टूट के टूट के सिंपलेक्स मॉलिक्यूल में टूट जाता है। तो ये स्टार्च अब किसमें टूट जाता है, माल्टोज में टूट जाता है। तो स्टार्च जो है पॉलीसैकेराइड है। इवन आपको ग्लाइकोजन भी क्या है, पॉलीसैकेराइड है, इसके एग्जांपल की बात करेंगे तो। लेकिन जब माल्टोज है ये डाइसैकेराइड है, सुक्रोज क्या है, ये डाइसैकेराइड है, सुक्रोज क्या है आपका डाइसैकेराइड है, है ना। और इसके अलावा आप बात करते हैं लाइक लैक्टोज, ये भी क्या है आपका डाइसैकेराइड है, ठीक। जब मोनोसैकेराइड होगा तभी ह्यूमन बॉडी इसे एब्जॉर्ब कर पाएगा। तो मोनोसैकेराइड की बात करेंगे तो जैसे कि ग्लूकोज मोनोसैकेराइड है, इवन बात करेंगे गैलेक्टोज मोनोसैकेराइड है, गैलेक्टोज मोनोसैकेराइड है। इवन बात करें लाइक फ्रक्टोज, ये भी क्या है, मोनोसैकेराइड है, ठीक है। गैलेक्टोज भी क्या है, मोनोसैकेराइड है, गैलेक्टोज भी क्या है, मोनोसैकेराइड है। तो आपको इन जनरली ऐसे भी एग्जाम में पूछा जाता है कि मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड और पॉलीसैकेराइड का एग्जाम्पल बताइए, ठीक है। ये बात ध्यान रखना। अब इसकी नीड यानी इसकी आवश्यकता कहां से पूरी होती है, जितने भी सीरियल्स या अनाज होते हैं, चाहे वो राइस हो, चाहे गेहूं हो, व्हीट हो, इवन आप कुछ दाल में भी, दाल में प्रोटीन तो रिच होता ही है, साथ साथ उसमें कार्बोहाइड्रेट का भी कंटेंट होता है। इवन देखते हैं जितने भी आपके ग्रीन वेजिटेबल्स है ना, उसमें भी कार्ब्स कार्बोहाइड्रेट होता है। इवन आप देखते हैं बनाना, फ्रूट्स वगैरह, इसमें भी ये सब जो पाए जाते हैं, ड्राई फ्रूट्स में भी इसकी जो है मात्रा होती है, है ना। तो ये आपका बेसिकली कार्बोहाइड्रेट का है। तो कार्बोहाइड्रेट एवरीडे आपको बॉडी के रिक्वायर्ड होती है। तो यहाँ पर बात करेंगे कि यहाँ पर सबसे ज्यादा एनर्जी 70 से 75% एनर्जी आपको इसी कार्बोहाइड्रेट को ब्रेक करके, यानी इसका ब्रेक डाउन करके ही आपको एनर्जी प्राप्त करनी है, यानी कि इसको डाइजेस्ट करके ही आपको एनर्जी प्राप्त करनी होती है। ठीक है, चलें कार्बोहाइड्रेट में यहाँ पर ये बात ध्यान रखना, जब बॉडी में एक्सेस कार्बोहाइड्रेट बढ़ जाए ना तो बाद में वो फैट में भी कन्वर्ट हो जाता है, याद रखना। ठीक है, ये बात आप लोगों को याद रखनी है। जैसे शुगर की बात करेंगे, शुगर क्या है? कार्बोहाइड्रेट ही है। ठीक है, शुगर यानी शर्करा कार्बोहाइड्रेट का ही प्रकार है। दूसरा आता है प्रोटीन। तो प्रोटीन के बारे में किसने बताया था? तो जे बर्जिलियस ने बताया था। किसने बताया था? जे बर्जिलियस ने बताया था। और इस जे बर्जिलियस साहब ने बताया था भाई प्रोटीन जो है एक्चुअल में हमारे बॉडी का जो है वो बिल्डर है, शरीर का निर्माता है। इससे क्या करनी है भाई आपको? इससे आपको एनर्जी नहीं बल्कि ये तो बॉडी में प्रोटीन की आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट जो होती है वो प्रॉपर मेंटेन करके रखना चाहिए। एक्चुअल में हमारे बॉडी में 20 टाइप के प्रोटीन्स रिक्वायर्ड होते हैं, जिसमें कि 10 प्रकार की प्रोटीन बॉडी में कहां पे बनती है भाई? राइबोसोम्स में बनती है। राइबोसोम्स क्या है? एक सेल ऑर्गेनेल है, कोशिका का अंग है। यदि मैं बात करूं रिमेनिंग 10 टाइप के क्या है आपके प्रोटीन कहां बनती है, तो ये एक्चुअल में बाहर से इसे हम इनटेक के तौर पे लेते हैं, इसे खाते हैं। सबसे ज्यादा प्रोटीन क्या होती है? प्रोटीन की सोर्स की बात करूंगा यहां पर, है ना, तो सबसे ज्यादा प्रोटीन होती है आपका पल्सेस में, दाल में। इसका रीजन भी आप यहाँ पे लॉजिक भी आप समझ पाएंगे। सबसे ज्यादा दाल में क्यों होती है? क्योंकि आप लोग सुने हो nitrogen fixing bacteria, rhizobium, Nitrobacter, Nitrosomonas, इन सब के बारे में जानते होंगे, सुने होंगे। इस नेचर की ब्यूटी देखिए, इस नेचर में सिर्फ और सिर्फ नाइट्रोजन फिक्सेसिंग बैक्टीरिया को ही एटमॉस्फेरिक 78.08% नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करने की कैपेबिलिटी या कैपेसिटी इनको प्रोवाइड किया है। इसके अलावा नाइट्रोजन को फिक्स करने की, इसके अलावा किसी को भी ये फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं की गई है। ये नेचर की ब्यूटी देखिए, जैसे हम सांस लेते हैं ना, हम भी तो 78.08% सांस में नाइट्रोजन को अंदर लेते हैं, लेकिन जितना अंदर लिए उतना बाहर छोड़ देते हैं, क्योंकि हमारे बॉडी में नाइट्रोजन को यूज करने के लिए कोई सिस्टम ही नहीं है। अब इस नाइट्रोजन की यहां बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि इसका जो फॉर्मूला होता है कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, यही क्या है, प्रोटीन का फॉर्मूला होता है।
तो यहां पर जब नाइट्रोजन फिक्सेशन करने वाले बैक्टीरिया किसमें पाए जाते हैं, जितने भी पल्सेस फैमिली, जितने भी दाल कुल वाले फैमिली, जिसे लेग्यूमिनेसी फैमिली कहा जाता है, लेग्यूमिनेसी फैमिली जो होते हैं ना, जो दाल कुल वाले, इनके लेग्यूम्स में यानी रूट नोड्यूल्स में, यानी कि उनकी जड़ की गांठों में नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया होते हैं जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। Is it clear? तो जहां पर नाइट्रोजन का इतना ज्यादा क्या है अवेलेबिलिटी होगा, तो वहां पे सी एच और ओ एन तो ऑब्वियसली वो नाइट्रोजन के प्रोटीन के कॉम्पोजिशन को बना ही रहा है, इसलिए सबसे ज्यादा क्या है प्रोटीन किसमें पाया जाता है, इन्हीं पल्सेस या दाल फैमिली में, चाहे वो सोयाबीन हो, चाहे चना हो, चाहे वो तूर दाल हो, चाहे मूंग दाल हो, चाहे उड़द दाल, व्हाटएवर, जितने भी पल्सेस फैमिली है, दाल फैमिली वाले में सबसे ज्यादा प्रोटीन पाया जाता है। अगर और दूसरे सोर्सेस की बात करेंगे तो यहाँ पर egg, egg also one of the best source of protein. यहाँ पर बात करते हैं चिकन मीट वगैरह, है ना, यहाँ पर एग चिकन वगैरह, यहाँ फिश वगैरह में भी बहुत प्रोटीन होती है। इवन बात करते हैं यहाँ पर कुछ डेयरी प्रोडक्ट, यहाँ पर डेयरी प्रोडक्ट को मैं थोड़ा सा आ, दूसरे एंगल से समझाना का, समझाने का प्रयास करता हूं। देखिए ह्यूमन बॉडी में प्रोटीन का जो पाचन होता है, खासकर मिल्क प्रोटीन का डाइजेशन नहीं होता। कैसे? केवल वही बच्चा जो शून्य से पांच साल तक जो ब्रेस्ट फीडिंग कर रहा होता है, स्तनपान कर रहा होता है, उसी बच्चों में, उन्हीं बच्चों में ही क्या है, जो मिल्क प्रोटीन जिसे केसीन कहा जाता है, उस केसीन प्रोटीन का डाइजेशन के लिए रेनिन रेनिन एंजाइम पाया जाता है। जबकि ह्यूमन बॉडी में जब हम एडल्ट हो जाते हैं, पांच साल से ज्यादा बढ़ने लगते हैं, तो इसके बाद हमारे बॉडी में ये मिल्क प्रोटीन जो है, जो है खासकर जो मेन प्रोटीन केसीन है वो डाइजेस्ट नहीं होता। कोई दूसरे प्रोटीन होंगे वो हो सकते हैं, लेकिन मेन प्रोटीन तो केसीन है, वो डाइजेस्ट नहीं होता। Is it clear? ये बात ध्यान रखना, रेनिन जो एंजाइम होता है मिल्क प्रोटीन केसीन का डाइजेशन करता है, और ये रेनिन शून्य से पांच वर्ष तक के बच्चों में ही जो है वो एक्टिव रहेगी। ये बात ध्यान रखना, जो एक स्टमक में पाए जाने वाला क्या है आपका एंजाइम है। ठीक है, ये बात सबको क्लियर हुई। अब प्रोटीन तीन प्रकार के होते हैं भाई, प्रोटीन तीन प्रकार के होते हैं। पहला प्रोटीन होता है सिंपल प्रोटीन यानी सरल प्रोटीन, दूसरा कॉन्जुगेटेड प्रोटीन यानी संयुग्मी प्रोटीन, संयुग्मी प्रोटीन, और तीसरा होता है डेरिवेटिव प्रोटीन यानी व्युत्पन्न प्रोटीन। ये क्या होता है? जो सिंपल एमिनो एसिड से मिलके बना होगा, सिंपल चेन बनी होगी, वो क्या है आपका सिंपल प्रोटीन होगा। जब संयुग्मी प्रोटीन की बात करेंगे, जैसे यहां पर इसका एग्जांपल मैं बता देता हूं, जैसे कि आ, आ, कहा जाए एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन, ये सब क्या है, इसके एग्जांपल सिंपल प्रोटीन के, एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन एटसेट्रा। यहां पर बात करते हैं संयुग्मी प्रोटीन यानी कॉन्जुगेटेड, जिसमें एक ग्रुप जुड़ा होगा, जैसे ग्लाइकोप्रोटीन, क्रोमोप्रोटीन, लाइकोप्रोटीन, इस टाइप के क्या है ग्रुप जुड़े हुए हैं इसमें।
तो क्रोमो हो, ग्लाइको हो, उसके साथ प्रोटीन जुड़ा हुआ है, तो ये क्या है, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन होते हैं। इसके एग्जांपल बताएं, यहां पर लिख लिए ग्लाइकोप्रोटीन, क्रोमोप्रोटीन एटसेट्रा। यहां पर व्युत्पन्न प्रोटीन डेरिवेटिव, जिस जब प्रोटीन का हम हाइड्रोलिसिस करते हैं, जब उसका क्या कहते हैं हाइड्रोलिसिस यानी कि जल अपघटन करते हैं, तब क्या है आपके डेरिवेटिव्स यानी कि व्युत्पन्न प्रोटीन निकलते हैं। जैसे कि आप कहेंगे यहां पर पेप्टाइड्स, पेप्टोन्स वगैरह क्या है आपके डेरिवेटिव्स, प्रोटीन डेरिवेटिव्स हैं, व्युत्पन्न प्रोटीन है। Is it clear? तो ये बातें आप लोगों को ध्यान रखनी है। एवरीडे प्रोटीन की रिक्वायरमेंट कितनी होती है, जितना आपका वेट है उतना ग्राम चाहिए होता है। अदरवाइज आप लिख सकते हैं 90 ग्राम, तो आप लिख ही लीजिएगा, है ना, 90 ग्राम आप यहाँ पर समझ जाइएगा, ठीक है। ये एवरीडे बॉडी में एक्चुअल में रिक्वायरमेंट होती है। हालांकि ये सिंपल सा लॉजिक है, जितना आपका वेट है उतना आपका क्या है, उतना ग्राम प्रोटीन एवरीडे आपकी रिक्वायरमेंट होती है। क्लियर हो गया। इसे बॉडी बिल्डर कहा जाता है, मसल्स फॉर्म करता है बॉडी में, आ, कहा जाए जो साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य बनाने वगैरह में भी हेल्प करता है, ठीक है। Is it clear? चलिए आगे बढ़ते हैं। इनके सोर्सेस की बात हमने यहाँ पे कर ही लिया। नाउ यहाँ पे आता है फैट। फैट दो प्रकार का होता है, एक है सैचुरेटेड फैट, एक है नॉन सैचुरेटेड फैट। सैचुरेटेड यानी संतृप्त वसा। देखो यहाँ पर फैट के बारे में थोड़ा आप लोगों को जानना जरूरी है, क्योंकि फैट जो है दोनों चीजें, दोनों के अलग-अलग थोड़े-थोड़े फंक्शन है। यहां पर मैंने कहा पहला है सैचुरेटेड, सैचुरेटेड यानी कि संतृप्त वसा, संतृप्त वसा, और दूसरा मैंने कहा क्या है नॉन सैचुरेटेड यानी असंतृप्त वसा, असंतृप्त या नॉन सैचुरेटेड फैट, ठीक है। जो सैचुरेटेड फैट होता है वो हार्मफुल होता है, नॉन सैचुरेटेड जो होता है वो हार्मफुल नहीं होता, यानी नुकसानदायक नहीं होता, ठीक है। इस बात को थोड़ा समझिए कि फैट के कौन-कौन से सोर्सेस हैं भाई। जैसे कि हम अगर बात करें, जैसे हम घी तेल वगैरह खाते हैं, इवन हम ड्राई फ्रूट्स खाते हैं, इवन आप बात करते हैं कि बहुत सारे जैसे कुछ ऐसे फ्रूट्स में, जैसे एवोकेडो वगैरह फ्रूट्स वगैरह में, ड्राई फ्रूट्स वगैरह में ये सब पाया जाता है। तो फैट को अगर हम कैटेगराइज कर रहे हैं तो देखो एक बात समझिए, जो एनिमल फैट होते हैं ना, एनिमल फैट होते हैं वो क्या है आपका लाइक सैचुरेटेड होते हैं। इसलिए यहां पर आप बटर की बात करें चाहे घी की बात करें, देखो घी के केस में थोड़ा सा एक एक्सेप्शन भी है, घी बॉडी के लिए फायदेमंद ज्यादा है, नुकसानदेह कम है, बट अल्टीमेटली है तो सैचुरेटेड फैट ही। तो सैचुरेटेड फैट नुकसानदेह होता है, वहां पे घी का केस थोड़ा एक्सेप्शनल है क्योंकि वहां पर उसका जो कॉम्पोजिशन है बहुत मायनों में बॉडी के लिए हेल्पफुल भी होता है, है ना। लेकिन आप बटर कहेंगे, बहुत सारे ऐसे ऑयल कहेंगे या फिर आ, कुछ ऐसे प्रोडक्ट कहेंगे जिसमें सैचुरेटेड का कंटेंट होता है, जिसे यहां पर समझ सकते हैं कि जैसे सैचुरेटेड का जो कंटेंट होता है वो बॉडी के लिए हार्मफुल होता है। जैसे कि आप लाइक कहेंगे कोई भी आ, जैसे बटर घी वगैरह के अलावा जैसे कि आप फ्राइड आइटम्स खाते हैं, जितने भी फ्राइड आइटम्स खाते हैं, चॉकलेट खाते हैं, फास्ट फूड खाते हैं, आपके लाइक कहना चाहिए बहुत केक और पेस्ट्री वगैरह खाते हैं, वो ट्रांस फैट होता है। एक्चुअल में वो क्या है, एक प्रकार का सैचुरेटेड फैट ही है। तो ट्रांस फैट, सिस और ट्रांस एक्चुअल में केमिस्ट्री में एक वर्ड होता है, है ना, प्रीफिक्स जोड़ा जाता है, तो ट्रांस फैट हार्मफुल होते हैं। तो ये उसके क्या है, एग्जाम्पल है। सैचुरेटेड फैट में से कोकोनट ऑयल, पाम ऑयल वगैरह बहुत नुकसानदेह होता है, ठीक है। बेवरेजेस वगैरह भी उसमें क्या है, आपके सैचुरेटेड फैट होते हैं, ठीक है। आ, ये बहुत सारी चीजें होती हैं। तो फ्राइड, डीप फ्राइड आइटम्स भी, भी क्या है, बहुत नुकसानदेह होता है, ये आपका सैचुरेटेड फैट है। बट जब नॉन सैचुरेटेड की बात करते हैं तो पीनट ऑयल, ऑलिव ऑयल, यानी मूंगफली का तेल, ऑलिव ऑयल, देखो मूंगफली के तेल में जीरो परसेंट कोलेस्ट्रॉल होता है। और यदि बात करें ऑलिव ऑयल, इसमें भी कोलेस्ट्रॉल की मात्रा नहीं के बराबर होती है, तो ये बॉडी के लिए बहुत अच्छी चीज है। यहां पर बात करते हैं सीसम ऑयल, एवोकेडो या सोयाबीन, सनफ्लावर ऑयल, है ना, ये जो सीड्स वगैरह होते हैं, ये क्या होते हैं, इसमें बीज वगैरह जो होते हैं, इसमें क्या होते हैं, ये नॉन सैचुरेटेड या अनसैचुरेटेड असंतृप्त वसा पाया जाता है। ये बॉडी के लिए बहुत हेल्पफुल होता है, अच्छा होता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। तो फैट की एक सर्टेन मात्रा, सर्टेन अमाउंट क्यों रिक्वायर्ड होती है बॉडी को, क्योंकि ये ना हो, अगर ये ना हो तो बॉडी में ड्राइनेस आ जाएगी। और आप ये मत भूलिए कि आपके बॉडी का थर्टी परसेंट एनर्जी तो हमको किससे पूरा करना है, आपको फैट से पूरा करना है। तो आप नॉन सैचुरेटेड फैट को ज्यादा खाएंगे तो प्रॉब्लम नहीं है, सैचुरेटेड फैट को ज्यादा खाएंगे तो प्रॉब्लम है, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, क्योंकि ये बड़ी काम की चीज होती है, क्योंकि लाइफस्टाइल इतना चेंज हो गया है कि हम अक्सर किसी भी चीज को हम बहुत हल्के में लेते हैं और ये बाद में वो प्रॉब्लम क्रिएट करती है। यहाँ पर फैट से रिलेटेड इतना कंटेंट सफिशिएंट है, है ना। यहाँ पर एनर्जी वाली बात मैंने आप लोगों को कहा था, कितना कहा था कि एक ग्राम जो है, एक ग्राम लाइक अ फैट से कितना निकलता है, 9.3 किलो कैलोरी एनर्जी निकलती है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। चलें आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं विटामिन्स की। तो विटामिन्स की बात यदि हम करेंगे तो विटामिन्स को सबसे पहले किसने डिस्कवर किया था, फंक नाम के साइंटिस्ट ने किया था, फंक नाम के साइंटिस्ट ने किया था। एक्चुअल में विटामिन की बात करें तो ये क्या होते हैं, टू टाइप्स होते हैं, दो प्रकार इसके होते हैं, टू टाइप्स होते हैं, जिसमें कि एक को हम कहेंगे वाटर सॉल्युबल, दूसरे को कहेंगे फैट सॉल्युबल, यानी कि वसा में विलेय, वसा में विलेय फैट सॉल्युबल, और दूसरा कहेंगे जल में विलेय, जल में विलेय या फिर कहा जाए वाटर सॉल्युबल, वाटर सॉल्युबल। इसको याद रखने का बहुत सिंपल सा तरीका भी है, अभी इसके सोर्सेज भी देखेंगे, फैट सॉल्युबल। अच्छा, यहां पर एक बात आप लोग को नोट करनी है, जितने जो विटामिन्स होते हैं ना, जैसे कि vitamin A, B, C, D, E, K, E के बाद क्या है के, विटामिन ई के बाद क्या है के। तो इन सब चीजों में आप लोगों को एक बात नोट करनी है कि कौन सा फैट सॉल्युबल है, कौन सा वाटर सॉल्युबल है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसको याद कैसे रखेंगे भाई? इसको याद रखने का सिंपल सा तरीका, ए को लेकर जाके लास्ट में जोड़ दीजिए, तो ये क्या बन गया, डी ई के ए, डेका बन गया, और ये क्या बन गया, बी सी बन गया। तो ये बी सी क्या है आपका वाटर सॉल्युबल है, और ये डी ई के ए क्या है आपका फैट सॉल्युबल है। आप लोगों को एक बात और याद रखनी है, एकमात्र ऐसा विटामिन, विटामिन सी, जो ह्यूमन बॉडी में स्टोर नहीं होता, एकत्रित नहीं होता, जब खाए तब वो क्या है आपकी बॉडी के लिए काम आएगा, उसके बाद वो खत्म। इवन आपको बताऊं, जितने वाटर सॉल्युबल विटामिन, जैसे विटामिन बी, बी कॉम्प्लेक्स वाले सब क्या बी फैमिली वाले जितने भी विटामिन हैं वाटर सॉल्युबल है, तो विटामिन बी और सी जो है एक्चुअल में देखा जाए वो बॉडी में ज्यादा समय तक स्टोर नहीं होती। इसमें मैं अगर आप बात करूं, इसमें बात करूं विटामिन सी ही जो है बिल्कुल भी बॉडी में स्टोर नहीं होता। चलो बी तो थोड़ा हो गया, लेकिन सी बिल्कुल स्टोर नहीं होता। यहां पर डी ई के चूंकि फैट सॉल्युबल है तो बॉडी में रहती है, तो इनके सोर्सेस अलग-अलग हो सकते हैं, इनके अलग-अलग सोर्सेस हो सकते हैं, उन सोर्सेस की भी बात हम करेंगे। लेकिन यहां पर आप लोगों को पहले यह समझना है कि ये विटामिन से एक्चुअल में बॉडी को मिलता क्या है। बॉडी को विटामिन से एनर्जी जीरो मिलती है, लेकिन यहां पर मैंने बताया भी कि ये जो विटामिन हैं बॉडी के लिए बहुत बहुत रिक्वायरमेंट होती है इसकी, कम मात्रा में हो तो भी। जैसे प्रोटीन, इससे पहले हमने पढ़ा था थोड़ी देर पहले, प्रोटीन की कमी से डिसीज हो जा रहा था, जैसे प्रोटीन की कमी से मरास्मस और क्वाशियोरकर जैसे डिसीज हो जाते हैं। मरास्मस और क्वाशियोरकर जो है, क्वाशियोरकर जनरली बच्चों में होता है, मरास्मस भी माल Nutrition का केस है ये, पोषण की कमी से। वैसे की बात करेंगे आपका लाइक ज्यादा जो है अगर विटामिन की, विटामिन की बहुत ज्यादा कमी हो जाए, इस केस में भी डिफरेंट टाइप के डिसीज हो जाते हैं। जैसे इसको इस लिस्ट से हम करेंगे, टाइप ऑफ विटामिन को हम लिस्ट से करते हैं क्योंकि ये लिस्ट बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल होगी। तो चलिए इसको आप नोट करना स्टार्ट करते हैं। तो इस विटामिन को अगर आप देखें, इस विटामिन में अगर हम बात करें तो विटामिन ए के बाद बी, तो बी के बहुत सारे टाइप्स आ जाते हैं, इसलिए उसको एक साथ बी कॉम्प्लेक्स कह दिया जाता है। और ये जो बी कॉम्प्लेक्स होते हैं, जैसे मुंह में छाले पड़ते हैं तो क्या होगा, बी कॉम्प्लेक्स की दवाई खाते हो, तो बहुत सारे विटामिन के बी के टाइप्स हैं। तो पहले हम ए को देखते हैं, फिर हम सीक्वेंस वाइज इसे देखते चलेंगे। विटामिन ए, विटामिन ए में इसे क्या कहा जाता है, रेटिनॉल कहा जाता है। इसकी कमी से क्या होती है, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, जीरोप्थेल्मिया होती है। हालांकि मैं आपको डिसीज का टॉपिक सेपरेट बताऊंगा, आने वाले क्लासेस में, लेकिन यहाँ पर फिलहाल जो जो चीज डेफिशिएंसी डिसीज है उसको तो कवर कर ही लेते हैं। यहाँ पर बात आती है विटामिन ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस और जीरोप्थेल्मिया जैसे डिसीज होते हैं, दोनों ही आपके विजन यानी आंख से रिलेटेड है। यहाँ पर बात करते हैं इसके सोर्सेस क्या है, green vegetables, cod liver oil है ना, मिल्क, एग वगैरह है ना, या फिर कहा जाए कि गाजर वगैरह, ये बहुत अच्छे सोर्सेस होते हैं। यदि हम विटामिन बी की बात करें तो विटामिन बी के बहुत सारे टाइप्स हैं। इसमें बी वन का जो है नाम है थायमिन, जिसकी कमी से बेरी बेरी डिसीज होता है। इसका जो सोर्स क्या है, यहाँ पर बात करेंगे मूंगफली है, आपका जो एग है, ग्रीन वेजिटेबल्स है, ये सब क्या है, बेस्ट सोर्स है विटामिन बी वन की। बी टू की बात करेंगे जिसे राइबोफ्लेविन कहा जाता है, इसकी कमी से क्या है, जीवा का जीभ जो है फट जाती है, जो जीभ में जो छाले आते हैं यही है, ठीक है, जीवा का फटना, स्किन का फटना, आंखों का लाल वगैरह होना, ये सब है। तो इसका भी सोर्स है ग्रीन वेजिटेबल्स वगैरह हैं, है ना, और जो हरी सब्जी वगैरह है, मिल्क वगैरह है, ठीक है, ये सब चीजें होती हैं। विटामिन बी थ्री की बात करें, इसे हम कहते हैं नियासिन या निकोटिनामाइड। ये जो बी थ्री है आपका, इसकी कमी से पेलाग्रा जो स्किन डिसीज होती है ये होता है, स्किन डिसीज पेलाग्रा। इवन एक सिंड्रोम होता है फोर डी सिंड्रोम, ये भी हो जाता है। इसका भी सोर्स क्या है, आपके ग्रीन वेजिटेबल्स है ना, इसके अलावा जो है देखते हैं चिकन वगैरह और आपके पीनट वगैरह, ग्राउंड नट वगैरह। बी फाइव पांच है, फाइव है तो पेंटाथेनिक एसिड, बी फाइव है तो पेंटाथेनिक एसिड। इसकी कमी से हेयर जो होते हैं बाल सफेद हो जाते हैं। इसकी कमी से क्या है, बच्चा जो है थोड़ा मंद बुद्धि का हो जाता है। यदि आप बात करें इसका भी सोर्स क्या है, आपके मूंगफली, गन्ना, टमाटर एटसेट्रा एटसेट्रा। यहां पर बात करते हैं बी सिक्स पायरिडॉक्सिन कहा जाता है, इसकी कमी से खून की कमी हो जाती है, है ना, एनीमिया हो जाता है, स्किन डिसीज हो जाते हैं। इसके सोर्सेज भी आप लीवर और चिकन वगैरह आप सीरियल्स वगैरह दे सकते हैं। बी सेवन ये अगेन इंपॉर्टेंट है, बी सेवन की कमी होगी तो हेयर फॉल बढ़ जाता है, बालों का तेजी से गिरना बढ़ जाता है। तो हेयर फॉल एक्चुअल में बायोटीन, बायोटीन बी सेवन की कमी से होती है। यहाँ पर बॉडी में पेन होता है, बाल हेयर फॉल्स होते हैं, ये इसका जो सोर्स है कहा जाए तो बी सेवन का जो है आपका मिल्क वगैरह है, एग वगैरह है, ये सब चीजें इसके सोर्सेस हैं। दो विटामिन बी के और टाइप्स हैं, विटामिन बी इलेवन, किसी में बी नाइन भी दिखा होगा, फोलिक एसिड। तो फॉलिक एसिड जो है इसकी कमी से क्या है, एनीमिया रोग हो जाता है, खून की कमी हो जाती है, है ना। यहाँ पर कभी-कभी पेचिस भी हो जाता है, ये थोड़ा एक्सेप्शनल है, इसे छोड़ सकते हैं आप। एनीमिया मेन होता है, खून की कमी, इसलिए क्या है, फोलिक एसिड की गोली दी जाती है किनको, गर्भवती माताओं को। यहाँ पर याद रखना इसके जो सोर्सेस हैं ग्रीन वेजिटेबल्स, एग वगैरह, ठीक है, यहाँ पर सेम वगैरह, पल्सेस वगैरह सब बहुत अच्छे सोर्सेस होते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट बात करते हैं बी ट्वेल्व।
बी ट्वेल्व को कहा जाता है साइनोकोबालामिन। साइनोकोबालामिन इसकी कमी से भी एनीमिया यानी खून की कमी होती है, पांडु रोग एक रोग होता है, डिजीज होता है, ये हो जाता है, ठीक है। इसके भी सोर्सेस आप नोट कर सकते हैं। नाउ अब अगला जो विटामिन आता है विटामिन सी। विटामिन सी की विटामिन सी को एस्कॉर्बिक एसिड भी कहा जाता है। तो जितने भी सिट्रस फ्रूट हैं, साइट्रेसी फैमिली के जितने भी फ्रूट्स हैं, नींबू, संतरा, मौसम्बी वगैरह जितने भी देख रहे हैं, ये सब विटामिन सी के रिचेस्ट सोर्स हैं। एक और बात ध्यान रखना कि जो रेड चिली होती है ना, वो वाली रेड चिली जो कच्ची मिर्ची के ढेर में पड़ी होती है, है ना, जिस जो क्या है, जो आपका देख, वो एक्चुअल में रेड एकदम बहुत रेड होती है, वो जो रेड चिली होती है, वो सूखी वाली रेड चिली की बात नहीं कर रहा हूं, रेड चिली जो कच्ची मिर्ची के ढेर में है, वो रेड चिली में विटामिन सी का बहुत ज्यादा क्या कहना चाहिए कंटेंट होता है, बहुत रिचेस्ट सोर्स है विटामिन सी का। एक रेड चिली में जितना विटामिन होता है, विटामिन सी होता है, एक कंप्लीट ऑरेंज में उतना विटामिन सी होता है, ठीक है। कभी खा के देखिएगा, ट्राई करके, ठीक है। नाइन नाउ यहां पर इसके अलावा जैसे देखते हैं विटामिन सी का एक बहुत अच्छा सोर्स होता है आंवला। आंवला जो है वो बहुत अच्छा सोर्स होता है विटामिन सी का। तो जितने भी आपके खट्टे वाले जो फ्रूट्स होते हैं वो, इवन आप बात करेंगे अंकुरित अनाज भी, मिर्च वगैरह में भी, और साथ में मैंने कहा आंवला वगैरह में भी क्या होता है, ये बहुत अच्छा सोर्स होता है किसका, विटामिन सी का। चले आगे बात करते हैं, इसकी कमी से क्या होता है, स्कर्वी डिसीज होता है, मसूड़े से खून आने लगता है, ठीक है, ये याद रखना। विटामिन डी, विटामिन डी की बात करेंगे तो विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल कहा जाता है। ये जब बच्चों में होता है इसे रिकेट्स कहते हैं। विटामिन डी की कमी हो गई तो क्या हो गया, रिकेट्स हो जाता है। लेकिन यदि ये क्या है, एडल्ट या बुजुर्गों में होता है, इसे ऑस्टियोमलेशिया कहा जाता है। ऐसे विटामिन डी का बहुत अच्छा सोर्स क्या है, सनलाइट। सनलाइट अच्छा सोर्स है, है ना। इवन आप बात करते हैं जितने भी मिल्क वगैरह कैल्शियम वाले, जितने भी कैल्सीफेरॉल है तो कैल्शियम वाले सोर्सेस वाले आपके जो है कॉड लीवर ऑयल, मिल्क वगैरह जो है, एग वगैरह क्या अच्छे सोर्स है विटामिन डी के। विटामिन ई की बात करें जिसे टोकोफेरॉल कहा जाता है, टोकोफेरॉल की बात करेंगे कि अगर विटामिन ई की कमी हो जाएगा तो रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी कम हो जाती है, प्रजनन क्षमता कम हो जाती है। तो विटामिन ई का जो अच्छा सोर्स है अंकुरित अनाज, स्प्राउट, तो स्प्राउट या अंकुरित अनाज बहुत अच्छा सोर्स है। जितने भी ग्रीन वेजिटेबल्स, दूध, दही, मक्खन वगैरह, ये बहुत अच्छे सोर्सेस हैं। ये सब क्या है, आपके विटामिन ई के अच्छे सोर्स हैं। विटामिन के लास्ट वन जिसे हम फिलोक्विनोन कहते हैं, ये हेल्प करता है ब्लड क्लॉटिंग में।
है ना। और यहां पर बात करते हैं ग्रीन वेजिटेबल्स वगैरह, ये बहुत अच्छे सोर्स होते हैं आपके लाइक विटामिन के के। तो ये आपका क्या है, विटामिन के बारे में है। नाउ इसके आगे की जब हम बात करेंगे that is a minerals, तो मिनरल्स में, खनिज में बहुत सारे ऐसे मिनरल्स होते हैं जिसको जो है बॉडी को रिक्वायर्ड होती है। जैसे कि हमारे बॉडी में आयरन की बहुत रिक्वायर्ड होती है, आयरन की रिक्वायर्ड होती है, हमारे बॉडी में क्या है, आयोडीन की बहुत रिक्वायर्ड होती है। तो यहाँ पे इनके परसेंटेज, इनकी मात्रा को भी जरूर आप लोग नोट करिए। देखो मिनरल्स क्या है, ये भी क्या है, बहुत कम मात्रा में बॉडी को रिक्वायर्ड होती है, लेकिन जितनी भी रिक्वायर्ड होती है बॉडी के लिए बहुत काम की चीज होती है। अगर मैं आपको बात बताऊं कि करीब करीब 25 से 35 ग्राम गर्ल्स को आयरन की ज्यादा जरूरत, जरूरत होती है, बॉयज यानी को मेल को जो है जरूरत थोड़ी कम होती है। 25 ग्राम एक ऑन एन एवरेज देखा जाए हर मेल को एवरीडे 25 ग्राम आयरन की रिक्वायरमेंट होती है, फीमेल को 35 ग्राम आयरन की रिक्वायरमेंट होती है। यदि मैं बात करूं आयोडीन की, तो आयोडीन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आयोडीन जो है एक्चुअल में थायराइड ग्लैंड को फंक्शनल बनाता है, उसे क्रियाशील बनाता है। उसी आयोडीन की कमी से क्या होती है, एक्चुअल में एबनॉर्मलिटीज आना चालू होता है, गोइटर यानी गलगंड रोग वगैरह हो जाता है, ठीक है। तो एवरीडे अगर हम आयोडीन की मात्रा कितनी हो जरूरत होती है, वो 20 ग्राम जरूरत होती है, 20 ग्राम, है ना। ये 20 ग्राम आयोडीन कहां से पूरा होता है, तो याद रखना कि 20 ग्राम आयोडीन के सोर्सेस दो हैं। पहला तो आप सॉल्ट खाते हैं, उसमें आयोडीन वैसे मिला हुआ है, तो वहां पर एक होता है सोर्स। दूसरा ग्रीन वेजिटेबल्स में भी आयोडीन की मात्रा होती है, तो वो मात्रा भी आपके लिए शरीर के लिए रिक्वायर्ड होती है। तो 25 ग्राम आयोडीन, 35 ग्राम, 25 से 35 ग्राम में क्या है आपको आयरन की जरूरत पड़ती है, है ना। यदि हम कैल्शियम की बात करें तो 1 ग्राम क्या है आपका कैल्शियम चाहिए होता है, एवरीडे की रिक्वायरमेंट कह रहा हूं ये मिनरल्स का। यहाँ पे फास्फोरस भी एवरीडे 1 ही ग्राम की जरूरत पड़ती है। यदि हम सोडियम की बात करेंगे तो 2 से 5 ग्राम एवरीडे इसकी रिक्वायरमेंट पड़ती है। यदि हम पोटेशियम की बात करेंगे तो पोटेशियम की भी बहुत कम मात्रा में जरूरत पड़ती है। अगर इसे हम नोट करना चाहें पोटेशियम का, तो ये है 1 ग्राम, ये भी क्या है 1 ग्राम की जरूरत पड़ती है, ठीक है। अदर्स में छोटे छोटे और भी ऐसे जिंक हो गया, कॉपर हो गया, है ना, ये सब जो है बहुत बहुत सूक्ष्म मात्रा में जरूरत पड़ती है। थोड़ी सी मात्रा में कोबाल्ट, थोड़ी सी मात्रा में जिंक वगैरह जरूरत पड़ती है, जो अदर्स में हमने लिखा। बट यहां पर फोकस करिए आयरन पर। आयरन देख रहे हैं कि बॉडी को सबसे ज्यादा ऐसा मिनरल्स को सबसे ज्यादा जरूरत है, दूसरे नंबर में आयोडीन की जरूरत पड़ रही है। यदि हम बात करें मिनरल्स की, तो अगर हम आयरन का सबसे अच्छा सोर्स देख रहे हैं यहाँ पर डेट्स यानी खजूर, यहाँ पर पल्सेस है ना, आयरन रिच फ्रूट्स हैं, अनाज वगैरह है, रागी वगैरह है। आपका जो नॉनवेज आइटम खाता है तो लीवर अच्छा सोर्स है, है ना, ग्रीन वेजिटेबल्स या खासकर पालक, स्पिनच, पालक भी बहुत अच्छा सोर्स है किसका, आपके मिनरल आयरन मिनरल्स का, आयरन के सोर्स का। ये बात ध्यान रखना। जब आयोडीन के सोर्स की बात की जाएगी तो जितने भी आपके सी फूड्स होते हैं उसमें आयोडीन का अच्छा कंटेंट होता है, ग्रीन वेजिटेबल्स का अच्छा कंटेंट होता है। इसे यहाँ पर आप समझ सकते हैं। सबका अपना अपना रोल है भाई। जैसे हम कैल्शियम की बात करेंगे तो कैल्शियम किसमें हेल्प करता है, बोन को स्ट्रॉन्ग करने में मदद करता है, हड्डी को मजबूत करने में मदद करता है। कैल्शियम का क्या अच्छा जो है, मिल्क है, एग है, पोमग्रेनेट एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सब चीजें कह सकते हैं कैल्शियम का अच्छा सोर्स है। जब हम बात करते हैं सोडियम जो दो से पांच ग्राम चाहिए होता है, मैंने कहा कि यहां पर मैंने कहा कुछ फ्रूट्स होते हैं, अनियन होता है, स्वीट पोटैटो होता है, पंपकिन होता है, है ना, ये सब क्या है। या फिर कहा जाए यहां पर हम सॉल्ट भी तो लेते हैं, NaCl भी लेते हैं। ये NaCl का काम क्या पता है कि सॉल्ट जो है ह्यूमन बॉडी में आ, जो है ब्लड प्रेशर को मेंटेन करके रखता है। एक certain amount of salt required होती है, अगर उसकी कमी हो जाए तो क्या हो जाता है, ब्लड प्रेशर कम हो जाता है। ज्यादा हो जाए सॉल्ट ज्यादा, जिसका बीपी ज्यादा है तो सॉल्ट ज्यादा लेने के लिए मना किया जाता है। यहां पर ये बात ध्यान रखना। इवन पीएच को भी मेंटेन करने में ये हेल्प करता है, नर्व्स प्रॉपर काम करने लगते हैं, है ना। ज्यादा बीपी हो जाएगा तो सॉल्ट कम लेना पड़ता है। आयोडीन मैंने कहा सी फूड वगैरह से मिलता है। आयोडीन का काम क्या है, जैसे हेयर्स, स्किन, टीथ, नेल्स वगैरह जो है अच्छे से डेवलप होते हैं, ठीक है, ये ना, नाखून वगैरह, या फिर कहा जाए ये आयोडीन जो है आपके लाइक थायराइड ग्लैंड को भी फंक्शनल बना रहा है। फास्फोरस की बात करते हैं, ये भी बोन को स्ट्रॉन्ग करने में मदद करता है। और यहाँ पर हम बात करेंगे फास्फोरस में क्या है, खजूर वगैरह में भी क्या है, बहुत होती है, यहाँ पर टूना फिश में होती है, ओट्स में बहुत होती है। ये क्या है, सोर्सेस हैं आपके, क्या है बेसिकली लाइक अ फास्फोरस की। Is it clear? तो ये बातें आप लोगों को ध्यान रखनी है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है फाइबर। तो फाइबर रेशा जिसमें कि सेलुलोज बहुत, ऐसे फाइबर वाले आइटम जैसे खीरा, ककड़ी वगैरह में भी बहुत सारे फाइबर्स होते हैं, है ना। इवन आपकी बात करेंगे जितने भी फ्रूट्स होते हैं उसमें है, आपके आंवला में भी बहुत सारे हैं, जितने सिट्रस फ्रूट में भी, एप्पल्स में भी है, ड्राई फ्रूट्स में भी है। आपके क्या देखते हैं कि गाजर वगैरह, आपके ब्रोकली, काजू, किशमिश वगैरह में भी बहुत अच्छा कंटेंट होता है फाइबर का, ठीक है। तो ये फाइबर भी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड होता है, ये बातें ध्यान रखेंगे। नाउ आता है वाटर। हमारे बॉडी का क्या है, 60 टू 70% क्या है कॉम्पोजिशन किससे मिलके बना है, वाटर से मिलके बना है, पानी से मिलके बना है। पानी बॉडी के लिए क्यों जरूरी होती है, क्योंकि बॉडी को हाइड्रेटेड बनाना है। अगर बॉडी डिहाइड्रेटेड हो जाएगा तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होती है, पीएच वैल्यू भी बॉडी का चेंज हो जाता है, तो हाइड्रेटेड होना जरूरी है। अब क्वेश्चन उठता है एवरीडे कितना पानी चाहिए, तो पानी से आपको एनर्जी तो जीरो परसेंट मिलती है, भले हम थके रहते हैं तो पानी पीते हैं, हमको रिलैक्सेशन महसूस होता है, लेकिन उससे एनर्जी नहीं मिलती। तो बॉडी को एवरीडे कितना चाहिए? डेढ़ से दो लीटर पानी पीना चाहिए, ऑन एन एवरेज कह रहा हूं। अगर हम हायर साइड में देखेंगे तो तीन से चार लीटर पानी भी पिया जा सकता है। जितना अच्छा पानी, जितना ज्यादा पानी पिएंगे उतना अच्छा हेल्दी होता है बॉडी के लिए, उतना ज्यादा हाइड्रेटेड होगा, बॉडी रिफ्रेश होगा, बॉडी से स्मेल नहीं आएगा, बॉडी ऑर्डर जो है शरीर की जो गंध होती है वो कम आती है, बॉडी में आ, कहा जाए कि जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी बहुत इजीली होती है। तो सब बिन पानी सब सुन जो कहा जाता है, पानी बहुत सारा रोल प्ले करती है। Is it clear? आगे बढ़े। अब हमारे पास आता है कि वो बैलेंस Diet क्या होता है। तो बैलेंस Diet क्या होता है, तो एक इंडियन फूड के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर समझें, एक भारतीय खाने के हिसाब से समझें, तो हम एवरीडे जो लेते हैं carbohydrate, fat, protein, vitamins, minerals वगैरह सब चीजें, पानी वगैरह सब लेते हैं। लेकिन बैलेंस Diet की जब भी बात की जाएगी तो जैसे कि दाल चावल खाए, दाल रोटी खाए, तो यहाँ पर 40% जो जैसे देखते हैं हमारे पास ये जो है सीरियल्स या ब्रेड से रिलेटेड चीजें आती हैं, है ना, चाहे वो दलहन का हो चाहे वह सीरियल्स अनाज का हो। तो 40% हम देखते हैं यहाँ पर ब्रेड और मतलब सीरियल्स और दाल वगैरह से हमको पूरा करना चाहिए, ठीक है। जिसमें ये बात आ गई सबको जो है रोटी, दाल, चावल, ये सब चीजें या उनके आइटम्स, गेहूं, आटे के आइटम्स जितने वगैरह, ये सब आपके 40%। 35% क्या होते हैं आपको पूरा करना चाहिए फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को। ज्यादा से ज्यादा वेजिटेबल्स का कंटेंट लेना चाहिए क्योंकि ये सबसे ज्यादा न्यूट्रिशियस है, ठीक है। ये बात ध्यान रखना, भले फैट से और कार्बोहाइड्रेट, फैट से और कार्बोहाइड्रेट से आपको एनर्जी मिल रही है, ठीक है, बट यहाँ पर Nutrition वैल्यू की बात करेंगे तो फ्रूट और वेजिटेबल्स में आ, जो है वो बॉडी के लिए बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड होती है, क्योंकि वो विटामिन्स के साथ साथ बहुत सारे क्या हैं, लाइक दूसरे सोर्सेज भी हैं, उसमें क्या है कार्बोहाइड्रेट का भी सोर्स है, उसमें प्रोटीन का भी सोर्स होता है, ठीक है। यदि हम प्योर प्रोटीन का सोर्स लेंगे तो जैसे कि आपके पास आता है लाइक कुछ ऐसे प्रोडक्ट जो डेयरी प्रोडक्ट होते हैं, जैसे मिल्क वगैरह है, दाल वगैरह है, इवन आपके जो है पनीर वगैरह हो गया, एग वगैरह हो गया, चिकन फिश वगैरह हो गया, ये आपका 20% इसका कॉम्पोजिशन होता है। ये सब गवर्नमेंट साइड के कंटेंट है। नाउ 5% क्या है आपके फैट, कौन सा फैट? नॉन सैचुरेटेड फैट, असंतृप्त वसा, ठीक है। इवन ऑयल, घी वगैरह, स्वीट्स वगैरह, शुगर वगैरह 5% लेना चाहिए। ज्यादातर चीजें आपको क्या लेनी चाहिए, यहाँ पर हम प्रोटीन के कंटेंट बहुत देख रहे हैं, प्रोटीन विटामिन के बहुत सारे कंटेंट देख रहे हैं। 20 और 35 करके कितना हो जाएगा, 55%। ओवरऑल हम जो खाना खा रहे हैं उसका 55 से 60% हम तो अच्छी चीजें ले रहे हैं। और अगर हम कहेंगे 40% वो आपको क्या है, कार्बोहाइड्रेट भी चाहिए ना भाई, उसमें दाल भी उसमें चलो मिला हुआ है क्योंकि वो प्रोटीन का भी कंटेंट है साथ साथ, तो हम उस यहाँ प्रोटीन यहाँ भी है, प्रोटीन यहाँ भी है, प्रोटीन यहाँ भी है।
तो जब ये है बॉडी के लिए काम की चीज ज्यादा है तो हमको साथ साथ कार्बोहाइड्रेट भी लेनी है, क्योंकि वो कार्बोहाइड्रेट क्या है, बॉडी का जो है 70 से लेकर 70 परसेंट, 70 से 75 परसेंट क्या एनर्जी हमको किससे प्राप्त करनी है, कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त करनी है। क्लियर हो गया? तो this is the basic details of nutritional values, जिसमें कि ये बात आप लोग को समझनी थी। अगर हम बात करेंगे नेशनल न्यूट्रिशनल वीक की, राष्ट्रीय पोषण सप्ताह की बात करेंगे, तो याद रखना भारत का कोई भी प्रदेश माल Nutrition से अछूता नहीं है। यानी कि पोषक तत्व, यानी माल आ, कहा जाए कि पोषक तत्व या न्यूट्रिएंट जो है भारत के सभी राज्यों में इसकी कमी है, Nutrition की कमी है, माल Nutrition है यानी कुपोषण है, चाहे कोई भी राज्य हो। तो भारत में कुपोषण को दूर करने के लिए यानी न्यूट्रिशनल वैल्यू की को प्रोत्साहित करने के लिए नेशनल न्यूट्रिशनल वीक जो है 1 से 7 सितंबर को सेलिब्रेट किया जाता है, जिसका उद्देश्य है कि खासकर बच्चों में यहाँ पर Nutrition को थोड़ा ज्यादा ध्यान दिया जाए। ठीक है, तो ये बात आप लोगों को याद रखनी है। और Nutrition के लिए से संबंधित किसी भी प्रकार के और भी कोई भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में या पूछ सकते हैं, या Nutrition से संबंधित और भी कोई जानकारी आप लोग रखना चाहते हैं तो मैं समझता हूं कि आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये सफिशिएंट कंटेंट है जो आपके लिए काफी हेल्पफुल होगी। ठीक है, तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, have a nice day.